Hello students, my name is Sahil Mishra and I welcome you from NISHCHAY ACADEMY. और आज हम फिर से आधुनिक इतिहास में जो मुगल साम्राज्य का जो पतन था उसका पार्ट वन में लेके आ गया हूँ थर्टी मोस्ट इम्पोर्टेंट एमसीक्यू के माध्यम से। तो अगर आप चैनल पर नए हैं, हमने और भी वीडियोस अपलोड किए हुए हैं modern history से रिलेटेड, उसका प्लेलिस्ट मैंने बना दिया है ऑलरेडी, आप उसे शुरू से देखिए। और ये आप देख सकते हैं कि ये आपका जो है आपका काम करेगा M P P S, M P S I, constable, S S C और बाकी के पी सी एस के एग्जाम्स में भी आपके लिए कारगर साबित हो सकता है। तो अगर इंडियन हिस्ट्री को आप देखते हैं तो इसमें आपका कारगर साबित होगा ये। और अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और कोई भी क्वेश्चन हो आप पूछ सकते हैं। एंड दोस्तों पहला सवाल जो है मैंने शुरू किया है, तो पहला जो सवाल है इसका जो जवाब है आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है, या यानी कि जितने भी मैं वीडियोज़ अब अपलोड करूँगा जो पहला सवाल रहेगा उसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। अगर आप जानते हैं तो, अगर नहीं जानते तो सर्च कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। एंड नेक्स्ट हम शुरू करते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ से देखते हैं। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो साहिल मिश्रा, मैंने अपना लिंक दे दिया है इंस्टाग्राम का, फेसबुक का एंड ट्विटर एंड यूट्यूब का, आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज हमारा जो पहला प्रश्न है जिसका आपको जवाब देना है यह है aurangzeb की मृत्यु के उपरांत उसका कौन सा पुत्र जो था वो सिंहासन रूढ़ हुआ था, यानी किसने सिंहासन को समा-, सिंहासन, अ, सिंहासन को संभाला था। इसका जो सवाल है आपके पास ऑप्शन है A B C D. Comment box में फटाफट लिख के बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। मैं अगले प्रश्न से आपको देखता हूँ। अगला जो प्रश्न है कि अधोलिखित में सत्य कथन जो है उसको बताना है आपको। पहला है aurangzeb की मृत्यु के समय तीन मार्च सत्रह सौ सात मोहम्मद आजम अहमदनगर में था, या बी या सी या डी, उपरोक्त में से सभी। तो मैं ऑप्शन बार बार पढ़ूँगा नहीं दोस्तों, मैं सिर्फ ए बी सी लेके चलूँगा। आप पढ़ सकते हैं, वीडियो पॉज करके देख सकते हैं, इसका आपका समय बचेगा एंड आपका जो वीडियो है जल्दी से जल्दी आप इसको देख पाएंगे। तो इसका जो सही जवाब होगा दोस्तों वो होगा, माफ़ कीजिएगा, इसका जो सही जवाब होगा वो होगा उपरोक्त में से सभी। प्रश्न नंबर तीन देखते हैं, कह रहे मुगल साम्राज्य के पतन का प्रमुख जो कारण था वो क्या था? जो प्रमुख कारण था वो क्या था? ऑप्शन है आपके पास ए बी सी डी। आप देख सकते हैं मराठों का उत्थान सैनिक ये। तो इसका जो सबसे पहला जो मुख्य कारण था वो था दोस्तों, वो था अयोग्य उत्तराधिकारी। जी हाँ। प्रश्न नंबर चार देखते हैं, कह रहा है किसके मतानुसार मुगल साम्राज्य के पतन का प्रमुख कारण सैनिक अध्यक्षता थी, किसके अनुसार था? तो ये जो हमारे अंग्रेज अधिकारी थे जो भी इस, उस समय के स्कॉलर हुए थे, आप कह सकते हैं आप, वो उनका था, वो थे विलियम ऑर्विन के कारण अनुसार।
प्रश्न नंबर पाँच देखते हैं, कह रहा है कि जजाऊ का युद्ध किसके बीच हुआ था? मुअज्जम और आजम के बीच, आजम कामबख्श के बीच, या मुअज्जम और akbar के बीच, या दारा शिकोह या aurangzeb के बीच, किसके बीच हुआ था? तो ये दोस्तों जो था जजाऊ का युद्ध जो हुआ था ये हुआ था आपको मुअज्जम और akbar के बीच। प्रश्न नंबर छः देखते हैं, हिजड़ों के सरदार जावेद खां को नवाब बहादुर की उपाधि किसने प्रदान किया था? जी आपको बताना है कि इसका जो हिजड़ों का सरदार था जावेद खां को नवाब के जो बहादुर, नवाब बहादुर की जो उपाधि थी उसे किसने आ, किया था? तो आपको दोस्तों पता होगा ये था आपको अहमद शाह। प्रश्न नंबर सात देखते हैं, कह रहे निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह का उपनाम जफर था? मोहम्मद शाह का, बहादुर शाह प्रथम का, बहादुर शाह द्वितीय का या akbar द्वितीय का? सात नंबर, सात नंबर का सही जवाब होगा आपको वो था बहादुर शाह द्वितीय। बहादुर शाह द्वितीय का नाम जो था उपनाम जो था जफर भी था। प्रश्न नंबर आठ देखते हैं, अधोलिखित में से किसका वास्तविक नाम अली गौहर था? जी हाँ, इसका जो आपको बताना है कि जो जो वास्तविक जो नाम था अली गौहर किसका था, और ये दोस्तों था शाह आलम द्वितीय। शाह आलम द्वितीय का आप बता सकते हैं किससे संबंध था, कौन से बैटल से, लिख के बताइएगा कमेंट बॉक्स में। प्रश्न नंबर नौ देखते हैं कि जैसी को मिर्ज़ा राजा राजा की उपाधि किसने प्रदान किया था? जहांदार शाह, बहादुर शाह, aurangzeb या मोहम्मद शाह, किसने किया था? तो ये किया था आपको दोस्तों, इसका सही जवाब होगा जहांदार शाह ने। प्रश्न नंबर दस देखते हैं, नादिर शाह ने किस मुगल शासक के शासनकाल में आक्रमण किया था? मोहम्मद शाह या शाह आलम या फर्रुखसियर या जहांदार शाह, किसके शासनकाल में किया था? तो दोस्तों ये किया था मोहम्मद शाह के काल में। प्रश्न नंबर ग्यारह देखते हैं, राजा जयसिंह को सवाई की उपाधि किस मुगल शासक ने प्रदान किया था? सवाई की उपाधि उपाधि ये आपको बताना है। इसका जो सही जवाब होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन नंबर सी, फर्रुखसियर ने। आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं एंड आप अटेम्प्ट करने की कोशिश कर सकते हैं जैसे हो, एंड आपको पता चल जाएगा। प्रश्न नंबर बारह कह रहा है कि किस मुगल शासक का शासनकाल सबसे कम था? ये एक मुगल शासक की बात कर रहा है, जी हाँ, जो सबसे कम था। तो इसका जो सही जवाब होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन नंबर ए, रफ़ी उद दर्जात। प्रश्न नंबर तेरह कह रहा है कि 1835 में किसके समय में मुगलों के सिक्के बंद हो गए थे? जी हाँ, किसके कारण, किसके काल में जो था मुगलों के सिक्के जो थे वो बंद कर दिए गए थे, वो था akbar द्वितीय। प्रश्न नंबर चौदह देखते हैं, कह रहा है कि अभी अधोलिखित को सुमेलित कीजिए तथा दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। ये आपको चयन करना है, इसमें कौन सा होगा, तो आप वीडियो पॉज करके देखिएगा, मैं लेकिन आपको बता देता हूँ इसका जो ऑप्शन नंबर बी है ये आपका सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर फिफ्टीन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस परवर्ती मुगल बादशाह ने शाहजहां द्वितीय की उपाधि धारण किया था? जी हाँ, किसने?
दोस्तों माफ़ कीजिएगा मेरा गला ख़राब है आज, तो मैं कोल्ड से परेशान हूँ, फिर भी मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ। तो आप मेरी मेहनत को अगर पसंद आती है तो आप प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा video and get well soon लिख दीजिएगा ताकि मेरी तबीयत सही से सही हो जाए जल्दी से। तो कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस परवर्ती मुगल बादशाह ने शाहजहां द्वितीय की उपाधि धारण किया था, किसने किया था? तो दोस्तों वो था ये आपका ऑप्शन नंबर सी रफ़ी उद दौला। प्रश्न नंबर सिक्सटीन देखते हैं कि राजा राममोहन राय को राजा की उपाधि किस मुगल बादशाह ने दिया था, किसने दिया था? तो दोस्तों ये थे हमारे akbar भाई साहब, यानी कि akbar द्वितीय। प्रश्न नंबर सेवनटीन कहता है कि किस मुगल शासक के समय में राजकाज में लाल कुंवरी नामक गणिका अति प्रभावशाली थी? मोहम्मद शाह, जहांदार शाह, फर्रुखसियर या शाह आलम द्वितीय। तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी जहांदार शाह। प्रश्न नंबर अठारह देखिए, मुगल दरबार के निम्नलिखित में से तीन वजीरों का क्रमशः सही कालानुक्रम है, कौन सा है, आपको ये बताना है। तो इसका ऑप्शन नंबर का क्वेश्चन नंबर अठारह का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पहले थ्री वन then to. प्रश्न नंबर नाइनटीन कह रहा है कि मुगल दरबार में सक्रिय विभिन्न दलों एवं अन्य नेताओं को सम्मिलित कीजिए। ये भी आपको जो है सम्मिलित करने के लिए दे रखा है, तो इसका फटाफट आप आंसर जानते हैं तो बताइएगा कमेंट बॉक्स में, वरना मैं बताता हूँ आपको। इसका सही आंसर है दो तीन चार एक, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। प्रश्न नंबर बीस देखते हैं कि भारतीय इतिहास में किंग मेकर के नाम से किस से प्रसिद्ध है, कौन है? तो ये दोस्तों आपको पता होगा कि जो दो भाई थे जिनका सत्ता पर से लोगों को हटाना बैठाना बहुत ज़्यादा नाम था उनका, तो वो थे हुसैन अली एवं अब्दुल खां जो थे ये बहुत फेमस थे। प्रश्न नंबर ट्वेंटी वन कह रहे कि किस मुगल बादशाह के शासनकाल में सैयद बंधु प्रभावशाली और शक्तिशाली बने? यही सैयद बंधु की बात कर रहा था मैं। तो इक्कीस नंबर प्रश्न का जो सही जवाब है दोस्तों वो है फर्रुखसियर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। प्रश्न नंबर बाईस देखते हैं, सैयद बंधु का अंत किस समय में हुआ था, किस समय में कह रहा है? यह था दोस्तों आपको मोहम्मद शाह, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री कह रहा है कि सैयद बंधुओं का दमन में किस गुट ने मुख्य भूमिका निभाई थी? कौन सा ऐसा गुट था जिसने उनके दमन में भूमिका निभाई थी? और वो थे तुरानी। जो तुरानी थे उन्होंने मुख्य भूमिका निभाई थी, ऑप्शन नंबर बी। प्रश्न नंबर चौबीस का नादिर शाह का दिल्ली पर कब अधिकार हुआ था, कब हुआ था? चौबीस फरवरी सत्रह सौ उनतालीस को, या बीस मार्च, या बीस मार्च सत्रह सौ इकसठ को, या डी बीस मार्च सत्रह सौ चालीस को, कब हुआ था? सही है ऑप्शन नंबर बी बीस मार्च सत्रह सौ उनतालीस को। क्वेश्चन नंबर पच्चीस कह रहा है कि नादिर शाह और मोहम्मद शाह के मध्य समझौता कराने में किसने प्रमुख भूमिका अदा किया था? यानी कि नादिर शाह और मोहम्मद शाह के बीच में कौन था ऐसा इंसान जिसने उनका पैचअप करवाया था, आप कह सकते हैं, वो था ऑप्शन नंबर बी निजामुल मुल्क।
अब नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, नादिर शाह के आक्रमण के समय मुगल सेना का मीर बख्शी कौन था? जो मीर बख्शी था वो कौन था? ये था आपका ऑप्शन नंबर सी, खाने दौरान। प्रश्न नंबर सत्ताईस कह रहा करनाल के युद्ध में खाने दौरान के मारे जाने के पश्चात मोहम्मद शाह ने किसे मीर बख्शी का पद दिया था? सत्ताईस, सत्ताईस नंबर का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, निजामुल मुल्क ने। प्रश्न नंबर अट्ठाईस कह रहा है कि अहमद शाह शब्दाली अब्दाली के भारत पर प्रथम आक्रमण के समय मुगल शासक कौन था? ऐसे क्वेश्चंस आते हैं दोस्तों, तो ये था कौन? अहमद शाह के, आपको याद रखना होगा अहमद शाह को मोहम्मद शाह लगा दीजिए, दोनों में शाह है तो आप ऐसा ट्रिक से याद रख सकते हैं। प्रश्न नंबर ट्वेंटी नाइन, अहमद शाह अब्दाली ने भारत पर कितने बार आक्रमण किए थे? जी हाँ, कितने बार किया था? तो ये दोस्तों इन्होंने किया था सात बार। जी हाँ। प्रश्न नंबर तीस कह रहा है कि पानीपत के तृतीय युद्ध के समय मुगल सम्राट कौन था? जो मुगल सम्राट थे पानीपत के तीसरे युद्ध के समय कौन था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए या बी या सी या डी। तो ये दोस्तों था ऑप्शन नंबर सही जवाब है इसका सी, शाह आलम द्वितीय। तो दोस्तों ये था हमारा आज का तीस नंबर जो क्वेश्चन था, जिसमें से एक का जो पहला था वो आपको बताना था। एंड मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ कि वो प्रश्न था आपको सबसे पहला वाला जिसको आपको बताना है आंसर लिख के। aurangzeb की मृत्यु के उपरांत उसका कौन सा पुत्र सिंहासन रूढ़ हुआ था? जी हाँ, इसका जो सही जवाब है आपको दोस्तों बताना है लिख के कमेंट बॉक्स में, ठीक है। और आपको वीडियो पसंद आई तो कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को एंड शेयर कीजिए दोस्तों के साथ। और मैं आपको फिर अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ। मैं आज ज़्यादा बात कर नहीं सकता, मेरी मेरी तबीयत ख़राब है, तो गेट वेल सून लिखिएगा साहिल मिश्रा, तो मुझे अच्छा लगेगा कि आप मुझे केयर करते हैं। बस आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।